हाई गाईज कैसे हो सभी लोग? तो बिसीकली मैं एस ड़ाइब की वीडियो नहीं बनाता हूं लेकिन आज को वीडियो बहुत जादा स्पेशल है तुम देखो कि कि मैं काच के सामने खड़ा हूँ, मिरर के सामने खड़ा हूँ, बराबर लेकिन बात यह नहीं है बात यह है कि जैसी मैं इस mirror पर shift कर रहा हूँ मेरे बहुत ही बड़ी और enlarged image बंद रही है यहाँ पर देखो बहुत नॉर्मल सी image बंद रही है जैसी यहाँ पर shift कर रहा हूँ एक काफी enlarged और बड़ी image बंद रही है इसका कारण क्या है, reason क्या है तो जो हम जनरली घरों में mirrors देखते हैं वो plain mirrors होते है यह जो mirror ना अपना यह concave mirror है और concave mirror जो होता है वो एक बड़ी, enlarged image देने में बहुत help करता है तो generally shaving हो गया और फिर dentist इसका इस्तेमाल करता है क्यों? क्योंकि क्या होता है कि इससे एक बहुती enlarged और बड़ी image दिखते है आप देखो कि मेरे चेहरे के कितनी बड़ी image दिख रही है हालाइक में बहुत दूर खड़ाओ mirrors है ठीक है तो in short, बात यह है कि concave mirror generally बहुती enlarged image देता है इसको concave mirror क्या होता है वो नहीं पता था अब तुम समझ चुके वार तुम देखो यह cave की shape का है ध्यान से देखो अंदर के साइड ना मुड़ा हुआ है तो आज अपने कुछ बहुती शांदा चीज सीख लिए लाइक करना मत बूलना